Hi everyone, pm Yasasvi scholarship 2023 renewal वाले जितने भी बच्चे हैं इस वीडियो को देखना ना भूले, नहीं तो आप लोग का भी फॉर्म डिफेक्ट हो सकता है। जिस प्रकार से पिछले साल स्टूडेंट का कोई भी गलती नहीं था, फिर भी जो है फॉर्म को डिफेक्ट किया गया था। तो इस वीडियो में हम आपको क्या बताएंगे, रिन्यूअल वाले को क्या-क्या भरना है, साथ ही साथ डॉक्यूमेंट को अपलोड कैसे करना है और अभी जो है डॉक्यूमेंट अपलोड हो रहा है या नहीं, सब कुछ इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो इस वीडियो को आप लोग मिस बिल्कुल भी नहीं करिए। तो पिछले वीडियो में हम आपको बताए थे कि renewal form को कैसे भरना है, तो वो वीडियो अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो देख लीजिएगा। इस वीडियो को हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक भी दे देंगे। तो जब आप लोग लॉगिन करेंगे तो आपके सामने जो है इस प्रकार से आपका जो है शो होगा। इससे पहले जो है आपको जो है केवाईसी कंप्लीट करना है, उस वीडियो में हम आपको कंप्लीट जानकारी दिए। जब आप केवाईसी कंप्लीट कर लेंगे तब आपके सामने जो है यहाँ पर देखिए जूम करके बताते हैं, अप्लाई फॉर renewal का ऑप्शन यहाँ पर आपको मिल जाएगा। और जैसे ही यहाँ पर आप लोग क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है ये पूरे जो है डैशबोर्ड आपके सामने खुलकर आ जाएगा, जहाँ की आपको भरना है। तो देखिए ऊपर का जो ये आपको जो है बेसिक डिटेल में जो यहाँ पर जो आपको दिख रहा है, यानी ये सब चीज़ जो आपको दिख रहा है ये सारा चीज़ आपका जो है ऑलरेडी फिल रहेगा। आपका नाम, फादर्स के नाम और कैटेगरी, और यहाँ पर जो आपका प्रेजेंट क्लास होगा। अगर आप एलेवेंथ पर भरे होंगे तो ऑलरेडी यहाँ पर ट्वेल्थ कर दिया गया होगा। अगर आप एट्थ पर भरे हैं तो यहाँ पर ऑलरेडी नाइन्थ प्रेजेंट क्लास में आपका शो हो रहा होगा। भरना कहाँ है, अगर आपका जो है यहाँ पर कॉलेज चेंज है तो फर्स्ट में ही आपको कॉलेज चेंज करने का ऑप्शन मिलेगा, नहीं तो फिर से आपको जो है ऑलरेडी वो जो है आपका जो भी कॉलेज है या फिर जो भी स्कूल है यहाँ पर ऑलरेडी फिल रहेगा। तो भरना जो है और renewal वाले को सिर्फ और सिर्फ इतना है जो कि हम आपको यहाँ पर सर्किल किए, सिर्फ इसी में आपको भरना है। देखिए भरने का आप लोग को क्या क्या है, तो सबसे पहले तो एनुअल इनकम अगर आपका बढ़ा है, यानी अभी जो प्रेजेंट में जो आप लोग इनकम सर्टिफिकेट बनाए हैं उसके अनुसार से जो है आपको यहाँ पर एनुअल जो है भरना है। उसके बाद जो है यहाँ पर ईमेल अगर आपका चेंज है, वैसे तो चेंज नहीं होता है, अगर आपका चेंज है तो चेंज कर सकते हैं, लेकिन हम आपको राय देंगे कि ईमेल वैसे ही आपको रहने देना है। फिर देखिए अगर आप लोग यहाँ पर पहले अगर डी स्कॉलर थे, अगर आप अभी हॉस्टलर हो गए हैं तो भी आप लोग जो है यहाँ पर जैसे कि इनका डी स्कॉलर सेलेक्ट हुआ है तो यहाँ पर जो है हॉस्टलर भी कर सकते हैं, जिससे कि जो है आप लोग का पैसा भी ज़्यादा बन सकता है अगर आप हॉस्टल हुए हैं तब, नहीं तो आपको नहीं इसको कुछ करना है, इसको डी स्कॉलर पर ही आपको रहने देना है। फिर देखिए यहाँ पर जो है प्रेजेंट क्लास ईयर, तो यहाँ पर अगर आप लोग जो है क्लिक करेंगे तो यहाँ पर वन टू थ्री यानी कि जो है आ, कितना साल का ये कोर्स है, तो मोस्टली जो है एलेवंथ ट्वेल्थ तो एक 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 साल का ही रहता है, तो आप लोग एक साल ही यहाँ पर रहने देंगे, ऑलरेडी आपको रहेगा। लेकिन भरने का यहाँ पर क्लास स्टार्ट डे, यानी आपका जो प्रेजेंट क्लास जो ट्वेल्थ है, जैसे एलेवंथ वाला जो पिछले साल भरे होंगे तो अभी ट्वेल्थ में है, तो आपका जो है ट्वेल्थ का जो है कोर्स यानी सेशन कब से स्टार्ट हुआ, आपको जो है अच्छी तरह से डेट भरना है, क्योंकि अगर आप लोग यहाँ पर गलती भरते हैं तो आपका स्कूल वाले भी डिफेक्ट कर देगा। फिर आपको जो है प्रीवियस क्लास परसेंटेज, यानी अगर आप ट्वेल्थ में हैं अभी तो एलेवंथ में आपका कितना परसेंटेज रहा था वो आपको यहाँ पर भरना है। फिर देखिए आगे बात करें तो देखिए यहाँ पर एडमिशन एनरोलमेंट नंबर, यानी ट्वेल्थ का जो एडमिशन एनरोलमेंट नंबर अगर सेम है तो आपको रहने देना है, नहीं तो जो भी अगर चेंज हुआ है तो वो आपको भरना है, क्योंकि स्कूल वाले को जो है मैच करना चाहिए आपका डिटेल। फिर देखिए यहाँ पर एडमिशन ईयर, तो एडमिशन ईयर ये ये तो पिछले क्लास का है, तो इसको इसको आपको नहीं रहने देना। जैसे कि इनका जो है क्लास क्लास रोल नंबर, अच्छा हाँ, एडमिशन ईयर यानी आपका जो है किस साल एडमिशन हुआ है, तो प्रेजेंट में ही एडमिशन जो है ट्वेल्थ में आपको हुआ होगा, तो वो चीज़ आपको भर लेना है। फिर क्लास का रोल नंबर जितना है वो आपको भर लेना है। फिर देखिए यहाँ पर सेक्शन जो भी है एबीसी आपको यहाँ पर भर लेना है। तो भरने का तो सिर्फ इतना ही है, लेकिन काम जो मेन यहाँ पर है डॉक्यूमेंट अपलोड में, तो देखिए यहाँ पर अभी क्या लिखा गया है अपलोड डॉक्यूमेंट में, देखिए अभी पर यहाँ पर जो है येलो है, तो यहाँ पर जो है इस प्रकार से ग्रीन रहता तब आप लोग जो है डॉक्यूमेंट अपलोड करते। तो मेन फंडा देखिए यहीं पर फंसता है, जो कि पिछले साल 50% स्टूडेंट का फॉर्म डिफेक्ट हुआ था। बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा, बहुत ही हम स्थिर से हम आपको बताते हैं। तो पिछले साल देखिए हुआ था क्या, एक मंथ अप्लाई करने के लिए दिया गया था। जब पंद्रह दिन जब हो गया था, यानी पंद्रह दिन जब बच रहा था तब जो है डॉक्यूमेंट अपलोड करने का यहाँ पर जगह दिया था और पंद्रह दिन नहीं दिया था। पंद्रह दिन में लगभग जो है आधा आधी स्टूडेंट जो है फॉर्म भर दिए थे, तो उनको जो है डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं हो पाया था, क्योंकि देखिए अभी भी यहाँ पर जगह नहीं दे रहा है, यानी कि यहाँ पर स्पेस नहीं दे रहा है डॉक्यूमेंट अपलोड का। फिर यहाँ पर वे वे लोग जो है सेव एंड ड्राफ्ट किए और जो यहाँ पर जो आपको ग्रीन वाला जो यहाँ पर दिख रहा है फाइनल सबमिट कर दिए थे। तो बच्चे का तो कोई गलती है नहीं, जब डॉक्यूमेंट यहाँ पर अपलोड करने का नहीं दिया था तो नहीं किए थे। तो ऐसा आप लोग को इस बार नहीं करना है, अभी भी आपके पास टाइम है। जब आपको दो तीन दिन या फिर जो है मिनिमम पाँच दिन बचता है तभी आपको जो है अगर डॉक्यूमेंट अपलोड करने का तब भी ऑप्शन नहीं देता है। जैसे कि इस पर अब अभी देखिए नहीं दे रहा, अगर यहाँ पर देता ना तो जैसे कि सीरियल नंबर यहाँ पर वन देता, फिर देखिए डॉक्यूमेंट टाइप यानी कौन का कौन चीज़ का यहाँ पर डॉक्यूमेंट मांग रहा है वो आपको नाम रहता है। फिर देखिए व्यू डॉक्यूमेंट जब आप लोग अपलोड करते हैं तो उस समय जो है देख सकते हैं। फिर देखिए डॉक्यूमेंट फॉर्मेट यहाँ आप क्लिक करते हैं तो आप जो है जो है अपना डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते थे, लेकिन यहाँ पर कोई भी जो है स्पेस अभी तक नहीं बनाया। तो आपको क्या करना है, ज़्यादा से ज़्यादा कॉल करना है। कहाँ पर करना है, एन एस पी हेल्पलाइन पर आपको जो है कॉल करना है, और नहीं तो आपको जो है एस एन ओ को भी कॉल करना है। ज़्यादातर आपको एन एस पी वाले को कॉल करना है कि आपको बोलना है कि डॉक्यूमेंट जो है अपलोड का सेक्शन नहीं दिया गया है, प्लीज़ इसे करेक्ट करिए, तब जो है हम लोग डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे। नहीं तो आप लोग फिर से पिछले साल जैसा जो बच्चे फंसे हैं, आप लोग जो है पिछले साल पीछे किए होंगे, फॉर्म जो है अप्लाई पीछे किए होंगे, तब आपको जो है वेरीफाई हुआ था। तो ऐसा आपको गलती नहीं करना है, हम आपको बार बार बता रहे हैं। अभी आपको जो है ये सारी चीज़ें भरकर आपको सेव एंड ड्राफ्ट सिर्फ करना है, फाइनल सबमिट अभी नहीं करना है। जब आपका जो है दो तीन दिन बचे या फिर पाँच दिन बचे तब आप लोग कर लीजिएगा। अगर सबका डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं होगा तब एस एन ओ बिल्कुल भी डिफेक्ट नहीं करेगा। अगर आ, जैसे कि अगर दस दिन या पाँच दिन भी बचता है तो अगर डॉक्यूमेंट अपलोड का ऑप्शन दे देता है और आप जो है पहले भर कर सबमिट कर देते हैं तो आपका तो डॉक्यूमेंट होगा नहीं अपलोड, तो उस स्थिति में जो पहले भरे हैं उनको जो है डिफेक्ट कर देगा। तो ये चीज़ें बहुत ही ध्यान रखिएगा, भरने का कुछ भी नहीं है। आप लोग जो है के वाई सी वगैरह सबसे पहले करिए, फॉर्म आप आसानी से भरकर आप लोग जो है सेव एंड ड्राफ्ट कर लीजिए और फाइनल सबमिट और जब पाँच छः दिन बचेगा या फिर दो तीन दिन बचेगा आप लोग भर सकते हैं, यानी दो तीन दिन बचेगा तो आप लोग कर सकते हैं, तो आप लोग रहने दीजिएगा, नहीं तो आप लोग पाँच दिन पहले आप लोग सबमिट कर लीजिएगा। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो था क्योंकि पिछले साल बहुत ही हमें ख़राब लगा था, बच्चे जो है बोल रहे थे सर मेरा क्या गलती है इसमें, बिल्कुल भी बच्चे का गलती नहीं है। अभी भी अगर आप लोग फाइनल सबमिट किए हैं तो आपका कोई भी गलती नहीं है। अगर यहाँ पर डॉक्यूमेंट अपलोड का जो है सेक्शन देता है तब आपका जो है डॉक्यूमेंट सॉरी ये फॉर्म जो है डिफेक्ट हो सकती है, ये एस एन ओ का मन में। तो पिछले बार जो है बच्चे बोल रहे थे तो हम पूछे थे कि आपका जो है किस आधार पर डॉक्यूमेंट सॉरी एप्लीकेशन जो है Defect किया गया, तो बच्चे बोले थे कि सर बोल रहा था कि नो एनी डॉक्यूमेंट अपलोड, इस कारण से जो है Defect किया गया था। तो बिल्कुल ध्यान रखिएगा, हम बार बार इसीलिए बोल रहे हैं आपको अभी सेव एंड ड्राफ्ट करके रख लेना है, फाइनल सबमिट नहीं करना है। तो चलिए जो भी आपका दोस्त है ये वीडियो को जरूर से शेयर करिए, उनको भी जो है अभी फॉर्म भरने के लिए नहीं बोलिए, फाइनल सबमिट करने के लिए नहीं बोलिए। और जो भी चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि ऐसा ही बेहतरीन वीडियो आपको यहाँ पर मिलेगा। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद जय भारत।